साक्षर भारत अभियान के तहत ये कहा गया था, हर एक बच्चा पढ़ेगा, पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ा होगा। क्या वो मिशन किस हद तक सच है, वो सामने सच्चाई लाना भी कहीं ना कहीं हमारा कर्तव्य है। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से, मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। बताना चाहेंगे, बातें तो बड़ी बड़ी की जाती हैं, पर सवाल ये है, जिस देश में, जिस यूटी में अगर शिक्षा का स्तर ऊंचा नहीं हो, अपग्रेडेशन नहीं की गई हो, तो कहीं ना कहीं ये कहेंगे वो देश आगे कहीं भी नहीं निकल सकता, चाहे यूटी हो चाहे कोई स्टेट हो। और लगातार जिस तरह से आप देख रहे हैं, जगह जगह से शिकायतें भी आ रही है। बात करें दूर दराज के स्कूलों की, बच्चे ज़्यादा, टीचर कम, और जो वहाँ पर पोस्टें हैं उसके मुताबिक वो टीचर्स भी उपलब्ध नहीं हैं। तो खुद सोचिए किस तरह से हम सर्व शिक्षा अभियान के तहत हर उस बच्चे को वो एजुकेशन दे पाएंगे जिसका वो हकदार है। यानी कि अगर टीचर्स होंगे तो पढ़ाएंगे, अगर टीचर्स ही नहीं होंगे तो बच्चे क्या करेंगे? ये स्कूलों की हालात है। और जनाब, इस समय हम बात करें Topneel स्कूल डोडा की, हमारे साथ मुख्तियार जी हैं और सर भी खड़े हैं, इन्हें जानने का प्रयास करेंगे क्या उन चीज़ों पर कभी इन नेतागरों ने, इन डीडीसी ने, इन बीडीसी ने, इन चेयरमैन ने कभी जाकर वहाँ का सर्वे करने का प्रयास किया? किस तरह से एक दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे भी पढ़ लिख कर एक अच्छे मुस्तकबिल की या उनके माता पिता उनके अच्छे मुस्तकबिल की कामना कर सकें। चलिए मुख्तियार जी से जानते हैं। मुख्तियार जी बताइए, आखिर क्या परेशानी है? एक तो आप डेली वेजर्स हैं और उसके बावजूद अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो आज के दौर में लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट स्कूलों को छोड़कर प्राइवेट स्कूलों का रुख क्यों करते हैं? ये भी एक सच्चाई है, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं, एजुकेशन की बात करें, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की उस तरह से मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पा रही, तभी लोग, बच्चे जो है, बच्चों के माता पिता प्राइवेट स्कूल का रुख करते हैं। क्या कहेंगे आप?
सबसे पहले मैम आपके Dainik Shiv Times चैनल का हम इस्तकबाल करते हैं, तहे दिल से शुक्रिया कि आज आपने जैसे हम मुझसे सवाल कहा कि Topneels government higher secondary school, मतलब एक वहाँ का मैं रहने वाला हूँ, बाशिंदा हूँ और डेली वेजर हूँ। आपने ये पहला क्वेश्चन मुझसे पूछा, बहुत अच्छी बात है ये। देखो, हमारा कहीं मरतबा हमने रोया आपके सामने, हकीकत आपने देखी है कि एक भविष्य हमारा बर्बाद अपना हुआ, उसके बाद अब बच्चों का जो भविष्य हमारी जम्मू कश्मीर के अंदर कहीं किस्म के, मेरा नहीं, एक डेली वेजर नहीं है, लाखों डेली वेजरों के बच्चे हैं। मैं अपने टॉपनील्स की बात करूंगा। हमारा Topneels हायर सेकेंडरी स्कूल 40 साल पुरानी हायर सेकेंडरी स्कूल है और जो कि मैंने आपके सामने पूरी डिटेल में लाई है, वहाँ के प्रिंसिपल्स के बायोडाटा लेटर्स पर हमने लिख कर लाया है। 45 वैकेंसी पोस्ट हैं उस हायर सेकेंडरी की हैं, 45 पोस्ट हैं। और 45 में से हमने 4 साल पहले जब पीडीपी और बीजेपी कोलेक्शन सरकार थी, उस टाइम हमने 13 पोस्टें वहाँ पर मुकम्मल करवाई थी इन्हीं सरकारों से।
मैं 45 में से 13 आपने करवाई थी वहाँ
13 पोस्टें हमने करवाई थी। उसमें प्रिंसिपल मेन जो पोस्ट होती है आज टॉपनील्स के जो मतलब हायर सेकेंडरी स्कूल है, वहाँ के बच्चे और बच्चियाँ और बेटियाँ, उनके जो माँ बाप, हमारे जो पूरा खानदान, वो सब के सब बच्चे आज वैरान हो रहे हैं। पहले दो साल तो हमारे बच्चों के ऊपर कोरोना की मार रही, आपने खुद देखा, दो साल तीन साल बच्चों की शिक्षा बिगड़ चुकी है। और अब खास करके Topneel के जो हायर सेकेंडरी है वहाँ के साथ जम्मू कश्मीर की इंतज़ामिया, उसमें LG साहब और प्लस Commissioner सेक्रेटरी और जितने भी वहाँ के मोजिज़ जिम्मेदारान है जम्मू कश्मीर के अंदर, उन्होंने Topneel के अंदर जब जैसे स्कूल खुले, जैसे बच्चों का सिलेबस होने जा रहा है, मेन सब्जेक्ट आपने देखा इंग्लिश, ज़ूलॉजी, मतलब हिस्ट्री, बड़े बड़े मतलब केमिस्ट्री, मेन मेन सब्जेक्ट्स के जो लेक्चरर हैं ट्रांसफर करा दी गई उनकी है। जो पीटी टीचर होता है, आजकल बच्चों की फिटनेस होती है, हर किस्म के बच्चे कहीं किस्म के मतलब आजकल गवर्नमेंट्स के जो बड़े बड़े किस्म के ट्रेनिंग्स होती है और बच्चों का जो कैरियर बिगड़ जाएगा उसके जिम्मेदार कौन है? टीचर्स थे, उनको भी ट्रांसफर कर दी गई है। और साढ़े चार सौ बच्चा जो Topneels का है, हम LG साहब को, मनोज सिन्हा साहब को एज ए पेरेंट्स
अभी अभी जो प्रेजेंट है 432 जो बच्चे हैं, पैंतीस, चार सौ बत्तीस है,
चार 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 सौ चार सौ टोटल जब बच्चे चार सौ अठतीस एनरोलमेंट है।
चार सौ अड़तीस, वो उन, उनको टोटल तेरह टीचर्स पढ़ा, उसमें से दूसरा स्टाफ भी।
तेरह में से भी तेरह में से ही फोर्थ क्लास है, कोई चार पांच पोस्ट है फोर्थ क्लास होंगी।
हाँ,
और लेक्चरर हमारे पास यहाँ जो लिखा हुआ है मैम, इसमें एक एक चार को लेक्चरर हमारे हाई सेकेंडरी में इस टाइम चार, और मेन मेन सब्जेक्ट इंग्लिश है, और भी जो मतलब कहीं किस्म के जो, जो मतलब जो लेक्चरर मेन सब्जेक्ट होते हैं वो नहीं है हमारे पास।
यानी नाम का ही स्कूल है तो बच्चों के फ्यूचर के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है।
नाम का स्कूल है और बच्चों का फ्यूचर बिगाड़ रहे हैं। और मैं हुकूमत को यहाँ से बताना चाहता हूँ एज ए पेरेंट्स कि जल्द से जल्द LG साहब, मनोज सिन्हा जी और डायरेक्टर्स जो हमारे एजुकेशन के हैं, उनको यहाँ से अपील करना चाहता हूँ, Topneel के हायर सेकेंडरी का जो मेन प्रिंसिपल चेयर्स होती है उसको जल्दी से जल्दी वहाँ पर फिलअप किया जाए और लेक्चरर की मेन मेन जो सब्जेक्ट है उन बच्चों का, ताकि कैरियर नहीं बिगड़ेगा, उन बच्चों का सिलेबस होगा।
हाँ, एजुकेशन, हाँ बिल्कुल
और जम्मू कश्मीर के अंदर यहाँ के बच्चे का आज कंपटीशन यूपी, बिहार चाहे महाराष्ट्र हो, वहाँ के बच्चों से कंपटीशन करना है। और यह सरकार मजाकबाजी उठाई है, मेन पोस्ट है वहाँ से मतलब उठाकर और Topneel की हायर सेकेंडरी को वैरान करना चाहते हैं। और मैं सरकार को
यानी मेन पोस्ट किस लिए उठाई जा रही है, ये भी तो ये भी तो एक कारण रहेगा कि कहीं ना कहीं भाई भतीजा।
मैम इसलिए उठा रहे हैं, मेन मेन पोस्टें इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि आजकल अपनी मतलब मतलब दोस्ती के लेवल से जो लेक्चरर, एक ऐसा मैंने सुना ना डाटा बनाया हुआ है, लेक्चरर के लिए कानून बनाया हुआ है इस सरकार ने, तीन किस्म के उसके सामने आइटम डालते हैं, आप तीन चॉइसें डालते हैं, आप कहाँ जाना चाहते हो, आप ड्यूटी कहाँ करोगे और आपको पास में कौन सी हायर सेकेंडरी पड़ती है, फिर कैसे भविष्य चलेगा जम्मू कश्मीर को।
हाँ बिल्कुल।
और ये सरकार जो खास करके जम्मू कश्मीर के अंदर हमारा जो भविष्य तो गया हमारा माँ बाप का, अब बच्चों का भविष्य जाएगा, वही बच्चा कल हमारा फेल निकलेगा।
अभी Topneel में कोई प्रिंसिपल भी नहीं है।
प्रिंसिपल्स की मेन चेयर रिटायरमेंट हो चुके हैं और हमें जल्दी से जल्दी, अभी कोई पच्चीस दिन हुए हैं मैम, प्रिंसिपल्स को रिटायर हो चुके हैं।
कितनी देर हुई है रिटायरमेंट हुए हुए? हाँ, तो अभी अभी तक कोई नया प्रिंसिपल मिला ही नहीं इनको वहां के लिए।
तो जैसे प्रिंसिपल रिटायर हुआ और वहाँ की कोई पांच पोस्ट उन्होंने खाली कर दी है, मेन मेन सब्जेक्ट के इंग्लिश का लेक्चरर हो और जितने भी लेक्चरर्स हैं और बच्चे जो हैं वो आज कुछ बच्चे खुदकशी करने के लिए तैयार हो चुके हैं।
तो बच्चों का क्या, जो बच्चे पढ़ने आ रहे हैं,
और मैं एज ए पेरेंट्स जम्मू कश्मीर की इंतजामिया को बताना चाहता हूँ, जल्दी से जल्दी Topneels की जितनी भी पोस्ट हैं मतलब इनने खाली की है उनको फिलअप किया जाए, पहली नंबर पर प्रिंसिपल हमें दिया जाए जल्दी से जल्दी, ताकि वो प्रिंसिपल आगे मेहनत करेगा और हमारे बच्चों का भविष्य जो है वो किसी कैरियर तक जाएगा। अगर नहीं तो जल्दी से जल्दी जितने भी वहाँ के पेरेंट्स हैं और समेत बच्चे हैं उनको हम रोड पर लाएंगे, वो धरना प्रदर्शन करेंगे, जो जम्मू के प्रेस क्लब के अंदर भी आकर करेंगे। उसके जिम्मेदार LG मनोज सिन्हा जी और Commissioner सेक्रेटरी एजुकेशन के होंगे और डायरेक्टर साहब होंगे, और यही मेरी अपील है इनसे।
चलिए इनसे जानने की प्रयास करें आखिर किस तरह का निज़ाम चल रहा है। शिक्षा का अधिकार तो हर एक बच्चे को है, पर वहीं दूसरी तरफ जो बड़ी बड़ी तनख्वाहें लेने वाले हैं, ये आज आज के दौर में बिटर रियलिटी शायद कई लोगों को बुरा भी लगे, अपनी मनमानी मन, मन मर्जी की पोस्टिंग लेते हैं। या तो कोई किसी का ब्यूरोक्रेट रिश्तेदार होता है, या कोई जो बड़े बड़े जो नेतागण हैं उनसे उनकी कोई रिश्तेदार होती है, किसी ना किसी वजह से वो अपनी जो सही में जहाँ पर उनको पोस्टिंग किया जाता है वो कहीं और चले जाते हैं जहाँ मन मर्जी उनकी होती है। तो क्या चल रहा है?
देखिए मैम, सबसे पहले मैं आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूं और मैं देखता हूं कि आप बहुत ही मतलब जम्मू में काफ़ी बहुत सारी मेहनत भी कर रहे हैं, गरीब जनता के लिए आप बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं। मेरे कहने का ये मकसद है कि मैं एक Topneel हायर सेकेंडरी की बात नहीं करूंगा, मैं अपने खीते चनाब की बात करूंगा। सरकार का दावा है बेटी बढ़ाओ पढ़ाओ और बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ और बेटी को बचाओ।
बेटी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बिल्कुल।
वहाँ बेटे भी हैं, वहाँ बेटियाँ भी हैं। हमारी हायर से आम मतलब खीते चनाब की मैं बात कर रहा हूँ। अगर हायर सेकेंडरी स्कूल Topneel की बात करेंगे तो जब भारतीय जनता पार्टी और पीडीपी की कोलिशन सरकार थी उस वक्त हमारे आ, हमारी हायर सेकेंडरी में टोटली चार लेक्चरर थे और उस वक्त भी मैंने और मुख्तियार साहब ने एक ऐसा मतलब अपना मिशन प्लेट ग्राउंड बनाया था, श्रीनगर या जम्मू, फिर डायरेक्टर ऑफिस के पास, तो थोड़ा सा मतलब हायर सेकेंडरी के अंदर हमने स्टाफ मतलब लाया था। लेकिन इस वक्त जब हमारा मतलब हमारी हायर सेकेंडरी के अंदर प्रिंसिपल रिटायर हो, हो गया, उसके साथ इन्होंने पांच लेक्चरर और वहाँ से हटा दिए, ट्रांसफ़र कर दिए। क्योंकि मेरे हिसाब से ये यूटी गवर्नमेंट जो ये यूटी सरकार है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ ये नहीं है कह, कह रहे हैं मेरे हिसाब से कि बेटी और बेटे को ज़बह कर दो, क्योंकि पहले ही कोविड की वजह से देखो बच्चों को कितनी मार पड़ी पढ़ाई में, और इस वक्त इनके पास स्टाफ की किल्लतें हैं, स्टाफ हायर सेकेंडरी में नहीं है, किसी भी स्कूलों में स्टाफ टोटली नहीं है। मैं हायर सेकेंडरी की बात करता हूँ क्योंकि अभी हमने देखो कुछ लोग हमारे साथ और आ रहे थे लेकिन अभी ये बदकिस्मती की वजह से यहाँ पे नहीं पहुँच पाए। लेकिन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मनोज सिन्हा जी से कि हमारी Topneel हायर सेकेंडरी स्कूल में अगर ये पोस्टें जो हैं जर्नल पोस्टें अगर फिलअप न की गई और हम इनके जो वहाँ के स्टूडेंट बच्चे और बच्चियाँ जर्नल क्लासों के हैं हम उनके दरवाजे पे आके बिठा देंगे। और हम मतलब ये मैं डायरेक्टर साहब से भी रिक्वेस्ट करता हूँ क्योंकि हमारे जो बच्चे हैं वहाँ पे, एक तो वो पहाड़ी इलाका है, हमारे बच्चों की ज़िंदगी जो है वो बर्बाद हो रही है। ये इस सरकार को देखने को नहीं मिल रहा है। इनकी जो इस सरकार की जो आंखें हैं वो गर्दन के पीछे हैं, मुंह के चेहरे के सामने नहीं है।
कि कहते कहते हैं गरीबी खत्म हो, गरीबी तब वो खत्म होगी अगर एक गरीब का बच्चा भी अच्छी शिक्षा लेगा, अगर ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाला बच्चा भी कंपटीशन में आएगा, तभी गरीबी खत्म, ताकि वो भी अपने पैरों पर खड़ा, उस वो भी बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठेगा, जैसे कि एक अमीर का बच्चा या ब्यूरोक्रेट्स का बच्चा बैठा। अगर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिलेगा, तो कैसे गरीबी खत्म करेंगे?
देखिए, इस सरकार का मिशन है गरीबी फैलाना, गरीबी बढ़ाना। अगर इन्होंने गरीबी हटानी होती तो फिर हायर सेकेंडरी में समझो लेक्चरर होते, टीचर होते, जैसे और भी मतलब डिपार्टमेंटों के मतलब गरीब आवाम के लिए मतलब स्कीमें होती हैं, उनमें डेवलपमेंट में कोई भी का मसला होता है।
बिल्कुल।
कहाँ इस सरकार, ये तो सरकार यूटी सरकार जो अंधी है, ये बिल्कुल अंधी है, मैं सरासर कह रहा हूँ ये अंधी सरकार है। अगर इन्होंने गरीबी जम्मू कश्मीर से हटानी होती तो ऐसी हालत इस वक्त जम्मू कश्मीर में नहीं होती मैम। जी।
क्या लगता है कि ऐसी सरकारों को या ऐसी ऐसे नेतागणों के आगे एक नशा पट्टी बंध गई उसकी आंखों में, तो क्या आने वाले समय में जनता वो पट्टी उतारेगी?
देखो, जनता जो है समझ चुकी है। सबसे पहले ये नेता गण जो हैं, ये नेता गण नहीं है, ये जो कह रहे हैं ना कि भारत हमारा मतलब डिजिटल इंडिया, इन्होंने न्यूट्रल कर दिया है। इस गवर्नमेंट ने इंडिया को जो है न्यूट्रल कर दिया है, डिजिटल न डिजिटल नाम का, बाकी न्यूट्रल कर दिया।
मतलब डिजिटल सिर्फ नाम का ही है, वो इनके दफ्तरों में डिजिटल चलता है,
देख रहे हैं, हाँ, डिजिटल इनके ऑफिसों में चलता है, बाकी ये न्यूट्रल है। अगर इन्होंने गरीबी खत्म करनी होती तो इस वक्त जम्मू कश्मीर की जो ये हालत न होती। क्यों कि ये खाली अपनी रोटियां सेकते हैं और आके चैनलों पे बड़ी बड़ी बातें करके तो चले जाते हैं, बाकी इनका खुद को मतलब मीडिया को भी देखने को मिलता है, बाकी इनकी ग्राउंड रिपोर्ट जो है जीरो होती है, कुछ नहीं होता ग्राउंड में, इनसे कुछ भी नहीं होता है।
यानी जो भी दावे हैं खोखले हैं, करनी और कथनी में फर्क है,
खोखले, बिल्कुल खोखले दावे। हाँ, अगर इनके खिलाफ कोई बोलेगा उसको किसी न किसी से ये टार्चर करेंगे, कुछ बहाना बना के टार्चर करें, प्रेशराइज करेंगे।
यानी प्रेशराइज करेंगे। ये कल भी किसी ने बोला था हमें कि एक कांग्रेस के नेता थे, युवा नेता, उन्होंने कहा कोई किसी की मदद भी करे आएगा, इतना प्रेशर आता है तुझे, तुझ पर केस डाल देंगे, वो बेचारा क्या करेगा अकेला, वो भी अपनी जान बचाकर साइड पर हो जाएगा।
देखो केस नहीं, देखो केस तो होते रहते हैं, ये केसों से क्या केस क्या करेंगे, क्योंकि कानून भी हमारा हमारे से मतलब केस हम पे ही होगा, हम ही
पर किस तरह का लोकतंत्र है ना, फिर ये सवाल ये आता है कि अगर बोलने की आज़ादी है इस देश में, सबसे बड़ा लोकतंत्र देश भारत माना जाता है, अगर उस पर ही बोलने पर आप लोगों को दबाव हो या कंप्लेने लगे, फिर काहे का लोकतंत्र जनाब?
देखो ना, मैंने ये सुना है कि हमारे हिंदुस्तान में ऐसा हुआ कि जब पीछे दिल्ली के अंदर किसानों का आंदोलन हुआ 1907 में पंजाब और यूपी के किसानों ने 1907 में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई की थी और साढ़े तीन सौ किसान मरे थे। और हमारे देश में, हमारी हुकूमत में साढ़े सात सौ किसानों को मारा जा रहा है। कौन कर रहा है? हमारी हिंदुस्तान सरकार कर रही है, हम तो नहीं कर रहे हैं। ये हमें सोचना पड़ेगा, इस चीज़ को हमें समझना पड़ेगा। गरीबी ऐसे नहीं हटेगी। इन, इन्होंने खाली अपनी रोटियां सेकनी है, बस ये करना है, बाकी इन्होंने कुछ भी नहीं करना है। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जो हायर सेकेंडरी स्कूल हैं, मिडिल स्कूल हैं, प्राइमरी स्कूल जो है, कहीं भी जाके मैं चनाब वैली की बात करूंगा या दूर दराज जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ की मैं बात करूंगा, स्कूल खाली पड़े हैं, जैसे खंडर हैं।
आप चनाब वैली की बात कर रहे थे, हम यही कह रहे हैं आरएसपुरा के स्कूल हैं, ज़रा बॉर्डर एरिया के, वहाँ पर भी चक्कर लगा लीजिए।
स्टाफ की
ये Director Education है जो डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन, उनसे भी हम निवेदन करते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से भी निवेदन करते हैं कि खित्ता चनाब की, उस पर भी ज़रा गौर कीजिए। आप चाहते हैं गरीबी ख़त्म हो, पर यहाँ पर तो लग रहा है गरीबों को ही ख़त्म करने की कगार पर हैं आप लोग। इन चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ही अनिवार्य है, क्योंकि बात करें बार बार जनता ने आप लोगों को समर्थन दिया, आप लोगों को रिप्रेजेंटेटिव चुनकर सामने लाया कि आने वाले समय में उनका भविष्य तो कहीं गया अंधेरे में, पर कम से कम उनकी जो पीढ़ियां हैं, उनके बच्चे आने वाले समय में उनका भविष्य उज्जवल होगा। अगर स्कूलों में, अगर कॉलेजेस में टीचर ही नहीं होंगे तो बच्चे क्या पढ़ेंगे जनाब? बच्चों का फ्यूचर क्यों अंधकार में डाल रहे हैं? और ये कड़वा सच है जो आपके सामने ला रहे हैं। आजकल डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन में भी बहुत बड़ी धांधली हो रही है। धांधली ये है, जितने भी टीचर्स की दूर दराज अगर उनकी पोस्टिंग आती है, या तो वो टीचर महिला होगी तो किसी ब्यूरोक्रेट्स की पत्नी होगी, किसी की बहन होगी, अगर कोई भाई होगा तो वो भी किसी लीडर का रिश्तेदार होगा, तो उनको पोस्टिंग ही उनकी मनपसंद की मिलती है जनाब। वो जाते नहीं हैं तो स्कूलों में अगर जाएंगे नहीं तो पढ़ेंगे क्या बच्चे जनाब? इस पर भी गौर तलब करने वाली बात है लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से कि अगर आप चाहते हैं हमारा देश तरक्की की ओर बढ़े, हमारा जो कि जम्मू कश्मीर तरक्की की ओर है, तो सबसे बड़ी बात कि एजुकेशन का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसे सही कीजिए। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन अगर बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में मिलेगी तो कोई भी माता पिता ज़्यादा पैसे खर्च कर प्राइवेट स्कूलों में अपने बच्चों को नहीं डालेगा। पर ये लोग तो डेली वेजर्स हैं, इनके पास तो रोटी के भी लाले हैं, तो ये कहाँ प्राइवेट स्कूल की कामना करेंगे। पर सवाल ये है कि अगर गवर्नमेंट स्कूल है तो विश्वास है गवर्नमेंट पर, तो गवर्नमेंट को उनका ध्यान तो रखना होता है। फिर से कहेंगे, Topneel स्कूल डोडा पर जो इनकी इस समय दिक्कतें आ रही हैं, वहाँ पर प्रिंसिपल नहीं है, वहाँ पर लेक्चरर्स नहीं है। जल्द से जल्द जिन लोगों की वहाँ पोस्टिंग हुई हुई है, यही हम कहेंगे उनको वहाँ पर डिप्यूट किया जाए ताकि बच्चों के फ्यूचर के साथ खिलवाड़ ना हो। अब देखते हैं कितना असर होता है। ये हम डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन तक भी वीडियो पहुंचाएंगे, लेफ्टिनेंट गवर्नर तक हमारी जनता पहुंचाएगी वीडियो। तो अपने कमेंट, अपने सुझाव जरूर दीजिए। और कितने ऐसे एरिया हैं जहां पर स्कूल वीरान पड़े हैं, बच्चे जाते तो हैं, कहीं ना कहीं उनके माता पिता मायूसी उनके हाथ लगती है, उन बच्चों के हाथ मायूसी लगती है, तो क्या पढ़ेंगे? इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।